CVT PG की cut-off क्या रहने वाली है? BHU के लिए, Delhi University के लिए, Jamia Milia Islamiyah के लिए and GNU के लिए. आज हम यही discuss करने वाले हैं. सभी courses के बारे में discuss करेंगे, सभी basic courses के बारे में, जैसे कि जितने MA के courses हैं, जितने MSC के courses हैं, जितने BAD के courses हैं, उन सभी के लिए इकठे में बात करूँगे. तो आपको एक अंदाजा लग जाएगा, कि आपको इन सब की counseling में participate करना चाहिए, या नहीं करना चाहिए. क्योंकि हर एक के college के अपनी अलग counseling होती है, और हर एक counseling की अपनी अलग fee लगती है. तो आप सब colleges के लिए तो apply नहीं कर पाऊगे, क्योंकि fees सब के लिए देना आपके लिए tough बात होगा. तो इसलिए मैं आपको suggest कर दूँगी, कि इन सब colleges में अगर आपको apply करना है, तो कम से कम कितने number होने चाहिए. अगर उतने number नहीं है, तो आप इन colleges के चक्कर में मत पढ़ना. ओके आप दूसरे colleges के बारे में सोचना. तो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि cut-off क्या रहने वाली है इन सबी colleges के लिए. तो आज की वीडियो में यहीं हम discuss करेंगे. Let's start. Hello everyone, welcome to Spark of Classes. This is Suman Yadav. CUT PG. CUT PG का paper पिछले साल तो 400 number का होता था, लेकिन इस साल Part A हटा दिया गया था. यानि General Test हटा दिया गया था, टोटल 75 questions ही आये थे. और पर question 4 marks होते हैं. इसलिए आपके total marks है 300. चीक है, पर paper. जो cut-off है, वो पर paper की हिसाब से बताऊंगी. हो सकता है, आपने एक से ज़्यादा paper दियो. तो एक से ज़्यादा paper का marks एक साथ कभी count नहीं होता है किसी भी course के लिए. आप किसी course के लिए apply कर रहे हो, तो सिर्फ उसी वाले paper का marks count होगा, ना कि आपके दूसरे वाले paper का. ये बात का आपको ध्यान रहे. एक paper टोटल 300 marks का होता है, और उस paper में कितने number आपको चाहिए, वो मैं आपको बताऊँगी. ठेक है? देखो. अगर आप कोई भी MA course करना चाहते हो, BHU, DU या जामिया मिलिया इस्लामिया से. इन तीनों में से कोई भी MA का कोर्स करना चाहते हो, या कोई भी BHU का कोर्स करना चाहते हो, तो कम से कम आपके marks 220 होना चाहिए, जनरल कैंडिडेट के लिए. कम से कम 220. 220 to 250 ही cut-off जाएगी. 220 से 250 तक cut-off जाएगी, MA courses के लिए. ठीक है, 220 आप मानके चलो, 220 में admission मिल जाएगा आपको. ठीक है, तो 220 या 200 के लगभग भी आपके marks है न, तो भी आप एकबर try कर सकते हो, लेकिन जो बच्चे 1500 या 100 नंबर लेके आए हैं, वो कोशिश ना करें, क्योंकि इसमें फिर आपका chance नहीं है, आपके सिर्फ पैसे ही based होंगे, ठीक है, Delhi University and BHU के लिए, और GMI के लिए, तीनों के लिए, GNU का cutoff थोड़ा हाई रहता है, उसको हम last में cover करेंगे, category wise अगर बताओ, तो general के लिए मैंने बता दिया, कि 220 कम से कम आपके होने चाहिए, 200 तक भी है, तब भी आप participate कर सकते हो, OBC के लिए अगर आपके 200 नंबर आ रहे हैं, 200 या 190 तक आ रहे हैं, तो भी आप participate कर सकते हो, BHU and DU के counseling में, आपको seat मिलने के chances रहेंगे, ठीक है, अगर आप SCST या PWD candidate हो, तो आपके 1500 नंबर तक भी आ रहे हैं, तो भी आप participate कर सकते हो, आपको college मिलने के chances हैं, ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं, इन 5-10 नंबर, 5-10 नंबर vary करेगा, लेकिन लगभग इतना ही रहेगा, जितना मैं कह रहे हूं, 5-10 नंबर vary कर सकता है, 5-10 नंबर plus-minus हो सकता है, ठीक है, तो MSC Life Sciences के जो course है, जादे तर उनकी cut-off 230 से अबव रहेगी general candidates के लिए, 230 प्लस रहेगी, 230 से कम नहीं रहेगी general candidates के लि general candidates participate कर सकते हैं, लेकिन 200 से जरा भी कम है, तो आप बिल्कुल participate मत करो, उस case में college मिलने के chances बिल्कुल नहीं है, ठीक है, इसके बाद आता है SCSTPWD के लिए, OBC के लिए 10 marks reduce करके आप चला करो, SCSTPWD वाले जो हैं, उनको कम से कम 180 नंबर तक लाना होगा, तभी वो MSC के courses पा सक के लिए भी लगभग से marks आपको चाहिए होते हैं, अगर आप general candidate हो, तो कम से कम आपके 200 नंबर होने चाहिए, अगर आप SCSTPWD हो, तो कम से कम 1500 होने चाहिए, BAD के लिए, ओके, next अब बात करते हैं, JNU की, जवाहाल लाल नहरू University, इसमें cut-off थोड़ी हाई जाती है, अगर आपको MA के courses चाहिए, तो MA के courses के लिए JNU में cut-off कम से कम आपको 200 रखनी पड़ेगे, 200 से नीचे वाले बच्चों को college मिलना मुश्किल है, क्योंकि JNU एक अच्छा college है, उसमें cut-off हाई जाती है, MA courses के लिए, ठीक है, तो कोई भी courses में करना चाहते हो, आप कम से कम 200 नंबर का average लेके चलो, general candidates, और OBC अगर हो, तो आप 230 तक मान सकते हो, SCST, PWD हो, तो कम से कम आपके 200 नंबर होना चाहिए, तब आप JNU में participate कर पाओगे, यह सारे marks मैंने out of 300 बताए है, जैसा कि मैंने कहा था कि एक paper 300 marks का होता है, तो 300 marks के हिसाब से ही मैंने सारे cut-off बताई है, ठीक ह So this is all about the video, और कोई दिक्कत, कोई परिशानी होती है, तो आप comments में उसे जरूर बताना, हर university का बताबाना possible नहीं है, पर आप लोग जो comment करोगे, उसमें से जो common universities मुझे नजर आएंगे, कि जादे तर लोग उस पे comment कर रहे हैं, तो उसकी cut-off भी मैं आपके लिए लेके आ जा आपके लुई, झाल कर वोगे हैं, तो आपके लोगारा मैं आपके ए।ो